दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with मिनी में। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज बड़े दिनों बाद अपन ये वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों, ये जो वीडियो है ये SCULPTURE के क्वेश्चंस हैं इसमें। M F A in plastic arts उसका क्वेश्चन पेपर है, ये बी एच यू का है शायद। आ, किसी आप ही में से किसी ने ये सेंड किया था मुझे, तो उस समय तो हम टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो आज सोचा कि चलो आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। अपन लोग 50 क्वेश्चंस आज इसके ट्राई करते हैं, है ना। 150 क्वेश्चंस का है, दो तीन वीडियो करके कर लेंगे तो इजी रहेगा, एक लंबा मेरे लिए भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अपन लोग आज 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं। mfa के बढ़िया क्वेश्चंस हैं, SCULPTURE से रिलेटेड आप लोग के काम आएंगे, एग्ज़ाम आने वाली है और क्योंकि आप भी जानते हो, आ, हम लोग टेलीग्राम पे डेली जुड़ते हैं, जो नए हो प्लीज़ आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जुड़ो ग्रुप से, क्योंकि बहुत लोगों की मतलब जो डाउट्स हैं उसे क्लियर हो जाते हैं उस ग्रुप में, आपस में ही, ऐसा नहीं मुझसे बात करके, लेकिन हम आपस में भी क्लियर कर लेते हैं, तो ऐसे ग्रुप से आप ज़रूर जुड़े रहिए, ठीक है। और अभी जो है थोड़ा सा क्विज़ वगैरह वो बंद कर दिया है, टाइम नहीं मिल पा रहा है त्योहारों को लेके शायद, तो इसलिए सोचा चलो एक ये एक वीडियो से आपका थोड़ा सा प्रिपरेशन हो जाएगा। तो हम लोग शुरू करते हैं। चलिए देखें, किस भारतीय मूर्तिकार ने मुखाकृति विषय पर प्रमुखता दी है, मतलब हेड, हेड पे कौन से इंडियन SCULPTURE इनमें से जिसको जिसने प्रमुखता दी है? चिंतामणि कर्ण, हिमा हिम्मत शाह, गिरीश भट्ट और शंकर चौधरी। तो हम सब जानते हैं हिम्मत शाह का बहुत फेमस हेड भी है, है ना। और इनने जो है हेड्स पे मतलब मुखाकृतियों को बहुत सारे मूर्तियाँ क्रिएट करी है। फिर आते हैं आ, कौन से SCULPTURE हैं जो अपने रिपोजी टेक्निक के लिए जाने जाते हैं। ये क्वेश्चन तो नेट का रिपीट है, है ना, नेट में भी आया है। कौन है, अभी 2020 में ही आया हुआ है, हम सब जानते हैं पी वी जानकी रमन, जो अपने रिपोजी टेक्निक के लिए जाने जाते हैं। चलिए आगे देखें, ग्लास फाइबर से बनी रंगीन, ग्लास फाइबर बहुत अच्छा क्वेश्चन, ग्लास फाइबर से बनी हुई रंगीन बड़े आकार आकृति की स्त्री मुखाकृति, ठीक है, स्त्रियों की मुखाकृति है, बड़े आकार की है, ग्लास फाइबर से बनी गई है, आ, कौन से प्रसिद्ध मूर्तिकार जाने जाते हैं, ठीक है। ये दो तीन चीज़, एक चीज़ और ऐड कर देती हूँ, आंखें काफ़ी बड़ी बड़ी है, अच्छी है ना, ऐड मन से कर रही हूँ। तो ये ये सब किस आ, कौन से आर्टिस्ट क्या है, तो रविंदर रेड्डी, रविंदर रेड्डी के स्कल्पचर्स देखिए एकदम, ये सब सुनते से ही हमारा पिक्चराइजेशन आ जाना चाहिए उनके स्कल्पचर्स का, है ना। गर्ल हाथ में फ्लावर लिए, girl flower in the hand, ये बहुत फेमस इनका आ भी चुका है नेट में SCULPTURE, तो ये थोड़ा सा याद रखिए। और बहुत प्यारी सी मूर्तियाँ हैं इनकी, है ना। तो ये कौन है भाई, रविंदर रेड्डी। चलिए आगे देखें, हम्म बौ क्या है, हाँ, बौद्ध गांधार मूर्ति शिल्प में किस पत्थर का प्रयोग प्रमुखता से प्रयोग किया गया है? तो जो प्रयोग जो पत्थर हैं उसको है ना प्लास्टर सको बोलते हैं, और शिस्ट, उसको शिस्ट बोला जाता है।
वो स्टोन्स का गांधार मूर्ति कला में यूज़ किया गया है, ठीक है। तो ये आपका शिष्ट आएगा, शीस्ट और स्टको ऐसा है ना, वो है, ठीक है। Famous sculpture triumph of labour सब जानते हैं किसने बनाया है, डीपी राय चौधरी ने बनाया है, श्रम की विजय। यक्षी जो है दीदारगंज की जो यक्षी है मौर्य पीरियड की, जो अपने शाइनिंग सरफेस के लिए जाना जाती है, पटना संग्रहालय में पड़ी है, है ना, ये चीज़ें तो नॉर्मल है, वो किसके लिए जानी जाती है, तो एक्यूरेट प्रपोर्शन, इंग्लिश में देखते चलो, हिंदी, सही अनुपात के लिए, धरातल पर उच्च कोटि की पॉलिश के लिए, स्केल के लिए, मूर्ति शिल्प में लयात्मकता के लिए। तो देखिए अनुपात भी सही है लेकिन इतना सही नहीं है जो हम बोलते हैं जानी किसके लिए जाती है, तो धरातल पर उच्च कोटि की पॉलिश जो मौर्य पीरियड के स्कल्पचर्स की फेमस, मतलब बोलेंगे कि स्पेशलिटी है कि बहुत अच्छी पॉलिश जो आज भी है, मतलब क्या पॉलिश हुई होगी वो जो आज भी इतनी चमकदार है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ के लिए दीदारगंज यक्षी जानी जाती है। इनमें एक जानी मानी प्राचीनतम भारतीय आकृति मूलक मूर्तिशिल्प है, which is Indian figural sculpture, मतलब भारत की इसमें से कौन सी, एक मिनट, हाँ ठीक है, कुछ कंफ्यूजन की हो गई थी कि जैसे कौन सी फिगर्स, ये सब फिगरेटिव स्कल्पचर्स हैं लेकिन सबसे पुरानी कौन सी है, है ना। नटराज है सुल्तानगंज के बुद्ध जो गुप्त पीरियड के हैं, नटराज चोल पीरियड का माने जाते हैं। डांसिंग गर्ल या बुद्ध शक्यमुनि, तो डांसिंग गर्ल सबसे पहली सिंधु घाटी सभ्यता की नर्तकी फेमस है। सबसे प्राचीनतम कौन सी हुई, dancing girl. Descent of Ganga, जिसको हम गंगा अवतरण कहते हैं, वो कहाँ स्थित है, है ना, जिसको अर्जुन अर्जुनाशय ऐसा ही बोलते हैं, वो भी कहा जाता है, है ना। डिसेंट ऑफ गंगा का जो बेस रिलीफ है वो कहाँ पे है, तो वो महाबलीपुरम में है। गोमतेश्वर बाहु बाहुबली है ना, हम सब जानते हैं ऋषभनाथ के जो पुत्र हैं, पुत्र के नाम से जाने जाते हैं, वो कौन से स्टेट में, मतलब कौन से स्टेट में उनका जो बड़ा वो है ना, नाम ही वही है, बड़ा स्टेच्यू वो कहाँ पे है, तो वो जो है क्षण वो कर्नाटक में है, कर्नाटक में है वो बोला गेला, श्रवण बोला गोला में, ठीक है। आगे देखें, केवी जेना, केवी जेना जो हैं आर्टिस्ट हैं, वो अपने किस है ना कोलकाता से हैं ये, और अपने किस चीज़ के लिए फेमस हैं, तो pottery ceramics, bronze sculpture, stone sculpture, welded sculpture. Pottery ceramic, धातु मूर्तिकला, प्रस्तर मूर्तिकला और वेल्डेड मूर्तिकला। तो ये अपनी ceramics, ceramics artist, ceramic famous ceramic artist माने जाते हैं, पोट्री सिरेमिक के लिए फेमस है। कौन? पी वी जैना। इनका फुल फॉर्म मुझे याद नहीं है।
अब देखो इनमें से मेटल फैब्रिकेशन माध्यम के मूर्ति शिल्पों के लिए कौन जाने जाते हैं, ठीक है, मेटल फैब्रिकेशन के लिए बिमन दास, शिव सिंह, रविंदर रेड्डी, नागजी पटेल। तो देखो Nagji Patel mostly stone marbles काम किया है, रविंदर रेड्डी अभी अपन ने देखा फाइबर ग्लास, उसमें बीमन दास ने भी मेटल में काम किया है और शिव सिंह ने भी किया है, है ना। तो लेकिन बात हो रही है मेटल फैब्रिकेशन के लिए कौन जाने जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा कार्य किया है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा उसके लिए जाने जाते हैं। तो ये वाली चीज़ आपकी शिव सिंह होनी चाहिए मेरे हिसाब से। शिव सिंह के जो SCULPTURE आप देखेंगे वो मेटल फैब्रिकेशंस के लिए जाने जाते हैं। आ, कौन सी क्या ये जूट या सन की रस्सियों से निर्मित मूर्ति शिल्प सब जानते हैं, मृणालिनी मुखर्जी जो कि विनोद बिहारी मुखर्जी जी की पुत्री रही हैं, उन वो अपने जूट की रस्सियों से मूर्ति शिल्प इनने बना मतलब क्रिएशन करती हैं, है ना। वनश्री, वनश्री जो इनका वर्क है वो नेट में बहुत बार आया है, इसलिए वो मेरे को नाम याद आ गया, बता रही हूँ, मृणालिनी मुखर्जी। आगे देखें, प्रतिदिन उपयोग में आने वाले जो बर्तन हैं, है ना, उससे निर्मित बड़े आकार के शिल्पों के रचयिता, बहुत कॉमन, मतलब जो डेली लाइफ में हम जो बर्तन यूटेंसिल्स यूज़ करते हैं उससे बहुत बड़े आकार में मतलब एक इंस्टॉलेशन क्रिएट करने के लिए कौन जाने जाते हैं, तो सुबोध गुप्ता मॉडर्न आर्टिस्ट, और वो अपने फेमस इंस्टॉलेशन बर्तनों के इंस्टॉलेशन से जाने जाते हैं। आगे देखें, क्या ये मुक्काकाश, ये क्या होता है मुक्ताकाश, known for large scale, हाँ बहुत बढ़िया। देखो मुक्का का मुक्ताकाश में, मुक्ताकाश क्या लिखा, आरसीसी, अच्छा ठीक है, आरसीसी में सीमेंट कंक्रीट से बने बड़े आकार की मूर्ति शिल्प के लिए प्रसिद्ध कंटेम्प्रेरी मूर्तिकार, बहुत बड़े आकार की जो मूर्ति शिल्प हैं आउटडोर बाहर की, है ना, उनके लिए आरसीसी में जिसने बनाए कौन फेमस हैं, तो कानाई कुन्ही रम रम मतलब बहुत बड़े देखेंगे आप उनके जो स्कल्पचर्स हैं उसके लिए बहुत बार ये नेट में एक दो बार आ भी चुके हैं आर्टिस्ट, तो देखिए उनके लिए ये फेमस है कनाई कुन्नी रमन। लार्ज आउटडोर बहुत बड़े बड़े, मैं नाम एकदम से याद नहीं आ रहा, पहला क्या वो यक्षी और जल कन्या, ऐसे बड़े बड़े उनने बहुत मॉन्यूमेंटल स्कल्पचर्स बनाए हैं कनाई कुन्नी रम रमन ने, ठीक है। आगे देखें, सार्वजनिक स्थानों पर स्थापित स्मरणात्मक, which sculpture is known for its commemorative sculptures, सार्वजनिक स्थल पे अपने जो स्मरणात्मक मूर्ति शिल्पों के लिए कौन जाने जाते हैं, धनराज भगत, महेंद्र पंड्या, अमरनाथ सहगल, आर वी सुतार। तो हम सब जानते हैं अपने जो बड़े बड़े स्कल्पचर्स जिनने बनाए हैं, जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी उनके भी क्रिएटर हैं, कौन हैं, हमारे आर वी सुतार। तो ये जो है सार्वजनिक स्थल पे बहुत कमेमोरेटिव स्कल्पचर्स के लिए जाने जाते हैं। आगे देखें, प्रस्तर माध्यम से विशाल आकार की मूर्ति शिल्प के लिए प्रसिद्ध मूर्तिकार।
स्टोन से बनाएंगे, बड़े आकार के मूर्ति शिल्प बनाएंगे। कौन है उसके प्रसिद्ध मूर्तिकार, तो देख लेते हैं। बलवीर सिंह कट, राजेंद्र टिक्कू, ध्रुव मिस्त्री और सरबरी राय चौधरी। तो जो हैं बड़े आकार की मूर्ति और स्टोन के लिए जो जाने जाते हैं वो हैं राजेंद्र टिक्कू, है ना, वो होने चाहिए, वो भारतीय मूर्तिकार हैं जो कि उसके लिए जाने जाते हैं। आगे देखें, किस महिला मूर्तिकार ने अपने शिल्पों में फैब्रिकेशन एवं वेल्डिंग टेक्निक का नवीनता से प्रयोग किया है? तो देखो, भारती खेर, तृप्ति पटेल, नवजोत अल्तफ और पीलू पोचकन। तो पीलू पोचकन वाला जो है उनने, क्योंकि एल्यूमिनियम कास्टिंग उनको बहुत पसंद थी, मतलब वेल्डेड मेटल्स का कार्य किया है, तो उनने नए तरीके से उसमें यूज़ किया था। अनीश कपूर द्वारा निर्मित क्लाउड गेट, क्लाउड गेट का माध्यम क्या है भाई? तो फेमस जो आर्टिस्ट हैं अनीश कपूर, उनने क्लाउड गेट स्टील माध्यम से बनाया है, ठीक है, स्टेनलेस स्टील। राधा कृष्ण क्या है, व्हाट इज़ द मीडियम? हाँ, मूर्तिकार जो राधा कृष्णन हैं, अधिकतम किस, जो मूर्तिकार राधा कृष्णन हैं वो अधिकतम किस उससे काम करते हैं? Metal, wood, stone, glass fibre. तो ये है मेटल, धातु से कार्य करने वाले हैं। फिर कौन है? डायरेक्ट सैंड कास्ट एल्यूमिनियम के बने मूर्ति शिल्पों के लिए प्रख्यात है। कौन है जो direct sand cast aluminium, aluminium के लिए है ना, देखो मैंने अभी बात करी, उनने बहुत मीडियम में काम किया है पीलू पोचकन वाला, लेकिन सैंड कास्ट जो एल्यूमिनियम फैब्रिकेशन है ना उसके लिए, एल्यूमिनियम मेटल फैब्रिकेशन उसके लिए उन्हें स्पेशल इंटरेस्टेड था, उनका फेवरेट था, है ना, तो इसलिए उनके लिए वो जाने जाते हैं। तो ये पीलू पोचकन वाला होगा। लयात्मकता युक्त मूर्ति शिल्प संरचना के लिए जाने जाते हैं। लयात्मक मतलब कॉम्पोजिशंस हैविंग लिरिकल क्वालिटी, वो कौन स्कल्पचर हैं जो अपने लिरिकल क्वालिटी उसके लिए जाने जाते हैं? तो महेंद्र पंड्या मोस्टली हेड्स बनाए हैं, देखो एस धनपाल, शंखो चौधरी और बलवीर सिंह कट। तो शंखो चौधरी जो हैं उनने अपने मतलब लयात्मकता, एक म्यूज़िक वाले उनके स्कल्पचर्स देखेंगे आप समझेंगे, एक रिदमिक एक लय आपको उनके फिगर्स में देखने को मिलेगी, तो शंखो चौधरी है ना। बाकी जो है वो भी स्टेबल वाले हैं, तो जो लय है ना वो शंखो चौधरी में देखने को मिलेगी। अब इस चीज़ को मैं डिस्क्राइब नहीं कर सकती, जब चारों के स्कल्पचर्स देखोगे अपने आप अगर दिमाग में होंगे तो आप इसका answer कर पाओगे। मिश्रित माध्यम में रचना करने वाले पहले भारतीय मूर्तिकार कौन है? पहले भारतीय मूर्तिकार जो मिश्रित मिश्रित माध्यम में रचना किए हैं, देखें एक मिनट, कौन होंगे? पीवी जानकीरमन, धनराज भगत, चिंतामणि कौर और प्रदोष दास गुप्ता। तो मिश्रित माध्यम की बात हो रही है तो बोलते हैं पीवी जानकीरमन जैसे स्टील्स, वायर्स है ना, और मेटल्स, शीट्स और इन सबको मिक्स मतलब बहुत यूज़ करके इन्हें कार्य किया है ना, तो पीवी जानकी रमन।
घनवादी आंदोलन में प्रमुख कौन थे, है ना? डेगस, ब्राग, मरीनी और आर्मिटेज। तो ब्राग थे। The little dancer of fourteen years अठारह सौ अस्सी एटी वन में चौदह वर्ष की नर्तकी एक फेमस मूर्ति है, वो किसने बनाई थी? तो एडगर डेगास, जिनको हम बोलते हैं कि वो मूर्ति पेंटर एंड SCULPTURE दोनों थे। तो एक बहुत फेमस SCULPTURE उनके हाथ का है ये। हम्म, रामकिंकर बींज की अमूर्त रचना जिसको आप दीप स्तंभ कहते हैं, लैंप से लैंप स्टैंड, याद रखो किसने बनाई है, रामकिंकर बेंज की। वो क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट SCULPTURE है, ठीक है। वो किससे बना गया है, तो आप सब जानते हो मोस्टली उनके सारे सीमेंट कंक्रीट के हैं, तो ये भी उसी में से एक है, सीमेंट से बना गया है। कौन सी वुमेन आर्टिस्ट है, कौन सी महिला कलाकार है जो मूर्तिकार है? जया अप्पा स्वामी, अंजलि ईला मेनन, भारती खेर और निर्मला पटवर्धन। तो इन चारों में से मूर्तिकार निर्मला पटवर्धन है। इसमें से संगमरमर से निर्मित सजावटी डेकोरेटिव मंदिर बताओ, मीरा मंदिर चित्तौड़गढ़, रणकपुर टेम्पल, मीनाक्षी और राजा रानी। तो रणकपुर टेम्पल जो है वो है संगमरमर जैन टेम्पल, वो संगमरमर से डेकोरेटिव मंदिर है। प्रसिद्ध मूर्तिकार मेरिनो मरीनी की रचना जो है हॉर्स एंड राइडर बहुत बार आया है नेट में, हॉर्स एंड राइडर किसके द्वारा बनाया गया है ना, मैरिनो मरीनी। ये जो है इनकी जो रचना है काय से बनी गई है, बहुत बढ़िया, कांसा रंगा हुआ काठ, ग्लास फाइबर डलवर, तो कांसा ब्रॉन्ज की बनी गई है भाई। रोडीन वॉज रोडा का अनुकरण करने वाला मूर्तिकार कौन से कलाकार जो रोडीन से प्रभावित है, तो ब्रांसूसी, सब पता है हमको है ना। ब्रांसूसी की रचना टू पेंगुइन्स जो SCULPTURE है उनका, वो किससे बना गया है ब्रांसूसी का, तो ये ब्रॉन्ज कहाँ ये रहा है, wood bronze sandstone marble, वो ब्रॉन्ज से बना गया है, ठीक है। चलो आगे देखें, सिरेमिक म्यूरल, अपने सिरेमिक म्यूरल के लिए कौन जाने जाते हैं, तो देखो निरंजन प्रधान, एस धनगोपाल, के वी जैना और सतीश गुजराल। देखो के वी जैना जो है सिरेमिक्स के लिए जाने जाते हैं, सिरेमिक्स पोट्री में काम किया है, लेकिन सतीश गुजराल कहते हैं वेराइटीज़ ऑफ म्यूरल्स बनाए, चाहे वो बर्न्ट वुड से हो, चाहे वो सिरेमिक से हो, चाहे वो अदर सीमेंट से हो, सबसे बनाए हैं ना। तो सिरेमिक्स मेरे हिसाब से सतीश गुजराल ही, और तो कोई ये बनाए नहीं है, सतीश गुजराल होंगे। चोलमंडल आर्टिस्ट जो हैं उनने कौन सी तकनीक सर्वाधिक अपनाई है, सैंड कास्टिंग, रिपोसी, ये देखो ये सारी टेक्निक्स उनने अपनाई है, लेकिन कौन सी ज़्यादा हुई इसका मुझे आइडिया नहीं है। अगर आप लोगों को इसका answer पता हो, कहीं कुछ लिखा हो, क्योंकि मैंने तो इसमें सर्वाधिक का अब क्या बोलूँ, क्योंकि कलाकार अलग-अलग हैं, जैसे है ना एस धनपाल हो गए, पी वी जानकीरामन, किसी ने रिपोजी टेक्निक यूज़ किया है, किसी ने ब्रॉन्ज, तो अधिक वो वाली चीज़ मैंने कहीं पढ़ी नहीं है। आप लोगों को पता हो तो कमेंट में इसका answer ज़रूर बताएँ।
वेल्ड लिए गए स्टील के मूर्ति शिल्प के लिए है ना, वेल्डेड स्टील है ना, जो मतलब स्टील स्कल्पचर्स होंगे और जो वेल्ड किया हुआ होगा उसके लिए कौन जाने जाते हैं? गिरीश भट्ट, धनपाल, रजनी खन्ना, बालन नाम्बियार, ठीक है। बालन नाम्बियार अपने स्टेनलेस स्टील के स्कल्पचर्स के लिए जाने जाते हैं और वो भी वेल्डेड है ना। आप स्कल्पचर्स देखो तो पहचाना पहचान जाओगे। हाँ, हु इज़ नोन एज क्या है ये? घूमने वाले मोबाइल मूर्ति शिल्प के लिए। हाँ, ये जो है अपने एक तरह से काइनेटिक स्कल्पटर ऑफ इंडिया है ना, जो जैसे कि अलेक्जेंडर कैल्डर को हम बोलते हैं, वैसे ही भारत के कौन है तो अंकित पटेल। अभी ये यूपी की एग्जाम में भी आ चुका है क्वेश्चन। आधुनिक भारतीय मूर्तिकला में टेराकोटा माध्यम की लोकप्रिय कौन आर्टिस्ट है जिसने टेराकोटा माध्यम को लोकप्रियता दिखा दिलाई है मॉडर्न डे में? तो कौन है? हिम्मत शाम, सब जानते हैं, अभी बात की है है ना, जो हेड्स वगैरह बनाए हैं उन्हें वो टेराकोटा माध्यम से, तो वो उसको उनने मॉडर्न स्कल्पचर्स में अच्छे से लेके आए। कॉस्मिक क्रिएशन जो कि धनराज भगत ने बनाई थी, ठीक है, जो कॉस्मिक क्रिएशन है वो क्या है भाई? तो वो कास्ट की रची गई राउंड SCULPTURE, कांसे से निर्मित राउंड SCULPTURE, राउंड SCULPTURE समझते हो तो आगे पीछे पूरा थ्री डी। कास्ट इसमें रिलीफ रचना मतलब बीच में पीछे फ्लैट और वुडन, और तांबे के चादर से रिपोजी का कार्य, ठीक है। तो ये धनराज भगत का जो कॉस्मिक क्रिएशन है वो किससे बनाया गया है? तो वो वुड का है, है ना, पेंटेड वुड कहते हैं इसको, लेकिन वो रिलीफ नहीं है, वो राउंड SCULPTURE है, तो round sculpture of in wood होना चाहिए। क्या लिखा है? मॉडर्न SCULPTURE एक आधुनिक मूर्तिकार है जिसने प्राय सभी रचना पीओपी से की है। कौन आधुनिक एक मूर्तिकार है जो पीओपी से किया है? तो देखो जॉर्ज सेगाल, जॉर्ज सेगाल ने ना उनका स्टी उसका है, स्टील का है शायद काम, नहीं George Segal, sorry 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 confusion बहुत है, जॉर्ज सेगाल ही हैं, पीओपी में मोस्टली काम किया है इनने, इनके कुछ है ना, और पॉप आर्ट से संबंधित हैं यही जॉर्ज सेगाल। पॉप आर्ट से हम पॉप से पीओपी याद रखें है ना, पॉप आर्टिस्ट हैं तो। लिम्बरमैन, लिम्बरमैन ये हैं स्टील वाले है ना, स्टील में काम किया है इनने। बर्टोनी, बार्टोनी भी एक मतलब उनको मेटल में बोलूँगी मैं, ऑटोमेटिक ऑटो क्या बोलते हैं उसको, ऑटोमोबाइल डिज़ाइनर, कार वगैरह डिज़ाइनिंग, इसका कार्य उन्होंने किया। और नगुची का तो ये तो आए थे, इनने मोस्टली सारे मीडियम्स में किया है कार्य। और जो अभी इनका ब्लैक सन भी आया था अभी अभी इसामू नगुची का नेट में है ना, तो ये तो जॉर्ज सेगाल जो हैं वो अपने अपन बात से मुकर जाते हैं पीओपी के कार्य के लिए, मोस्टली उनका वर्क्स पीओपी में है, है ना। और पॉप आर्टिस्ट से सम, पॉप आर्टिस्ट हैं वो, पॉप उस आर्ट मूवमेंट से कनेक्टेड हैं। फिर क्या किस मूर्तिकार ने अपने स्मारकीय मूर्ति शिल्प में पूरा कथाओं और देवी देवताओं को एक नए ढंग से प्रयोग किया? अरे बहुत अच्छा क्वेश्चन। कौन है जिनने जो अपने देवी देवताएं हैं और आ, है ना, जो पुरानी कथा उसको एक नए ढंग से पेश किया है, कौन से आर्टिस्ट ने? तो वही इसमें अपने नागजी पटेल, बाकी तो कोई है, इन्हीं ने जो है उसको एक, आप नागजी पटेल जो वुडन हम गॉड गॉडेस का SCULPTURE है उनका देखना कितने नए तरीके से आप देख कहोगे नहीं कि ये भगवान का SCULPTURE है, लेकिन वो नए तरीके से उन्होंने बनाया। उनका फेमस जो कपल, किसी ने नाम उनको शायद मैन वुमेन ऐसा कपल भी दिया है गॉड गॉडेस नाम से जो SCULPTURE है उसमें। आ, फिर क्या है, किस मूर्तिकार ने पश्चिम अकेडमिक यथार्थवादी धारा में काम किया? कौन है जिसने यथार्थवादी और पश्चिम, चलो देखो कौन है, अमरनाथ सहगल एब्स्ट्रैक्ट में है, है ना, इनने मतलब ये लोग सब एब्स्ट्रैक्ट हैं, एक्सप्रेशनिज्म्स हैं, इन सब चीज़ों को घनवादी हैं। धनराज भगत भी यही, चिंतामणि गढ़ भी, डीपी राय चौधरी जो हैं कहते हैं उनने रियलिज्म में भी कार्य किया है उनके आर्ट में, तो डीपी राय चौधरी आएगा। देखो पीओपी को शीघ्र जमा, देखो पीओपी सब समझते हो है ना, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है उसको हम क्या चाहते हैं, जब वो हम उसको माउल्ड करते हैं, उसको कास्ट करते हैं, तो किसी चीज़ में चाहते हैं कि वो जल्दी से एकदम अपना नाम ले लें और उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगे डार्क मतलब हार्ड होने में, और किस चीज़ में चाहते हैं कि वो धीरे धीरे हार्ड हो, है ना। तो जब हमको उसका स्लो सेटिंग करना है, मतलब हम उसको धीमे जमना चाह देना चाहते हैं, तो हमें क्या करना होगा, सॉरी ये पहले फास्ट सेटिंग है, जब हम चाहते हैं कि वो फटाफट जम जाए, जैसे पीओपी को कास्ट किया और फटाफट जम जाए, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको ठंडा पानी मिलाना पड़ेगा, हमें सॉल्ट मिलाना पड़ेगा, हमें चीनी मिलानी पड़ेगी, या हमें हैवी वाटर मिलाना पड़ेगा। तो ऐसा कहते हैं कि जब हम उसमें नमक मिला देंगे ना तो वो जितना टाइम लेगा ना उससे भी जल्दी सेट हो जाएगा, ठीक है। इतना समझते हो, पीओपी देखा होगा तो समझ जाओगे, नहीं तो नहीं समझोगे। और सेम चीज़ अगर हम चाहते हैं कि हम पीओपी को, देखो मेरे को तो पीओपी उस उससे भी याद होती है, वो डेंटिस्ट लोग जाते हैं ना, डेंटिस्ट लोग वो नाप लेते हैं कुछ चीज़ का, तो वो ऐसी वो चीज़ें यूज़ करते हैं, पीओपी का ही मटेरियल यूज़ किया। मैं डेंटिस्ट के पास गई थी, उनने ऐसे ही मेरा मेजरमेंट लिया था दांत वगैरह का, तो उसमें वो जब पानी ज़्यादा डाल देते थे ना तो उससे वो क्या जल्दी से माउल्ड नहीं होता था, है ना, लेकिन सॉल्ट मिला होगा जल्दी हो जाता था। तो अभी हमको क्या है, स्लो सेटिंग करनी है, स्लो सेटिंग तो हम उसमें जब ठंडा पानी मिला देंगे कोल्ड वाटर, तो उसका सेटिंग स्लो हो जाएगा, धीरे धीरे होगा। चलो आगे, वह स्थान जहाँ धातु ढलाई मतलब मेटल कास्टिंग, मेटल कास्टिंग का काम होता है, कौन सा स्थान है? तो फर्नेस फाउंड्री, उसको क्या कहते हैं, फाउंड्री कहते हैं। ब्रास किसका एलॉय है भाई? ब्रास जो है वो कॉपर और जिंक का एलॉय है, तांबा और जस्ता का। बेस मेटल जो ब्रॉन्ज है उसका बेस मेटल क्या होता है? देखो ब्रॉन्ज में कॉपर जिंक टिन होता है, कॉरिंथियन ब्रॉन्ज होगा तो जैसे उसमें गोल्ड सिल्वर ये भी होता है, लेकिन मेन क्या होता है जो उसका बेस होता है, है ना, जो जो सब में मिलेगा आपको बेस मेटल कहते हैं, जो ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, तो वो जो होता है इसका कॉपर होता है।
कौन सी धातु या मिश्र धातु की ढलाई में रिजर्व रिजर्वियर का ज़रूरत होती है ना, रिजर्वियर का ज़रूरत होती है। तो रिजर्वियर उसमें ज़रूरत होती है जो शायद, हाँ वैसे सही है, जिसका जो डेंसिटी कम होती है जिसकी, है ना, जिसको उसको रिजर्व, जिसके पानी की डेंस, पानी से डेंसिटी शायद कम होती है जिसकी, उसको हम ज़रूरत कर पड़ती है हमारी रिजर्वियर की। तो इसमें सबसे कम डेंसिटी एल्यूमिनियम है, तो एल्यूमिनियम के कास्टिंग में रिजर्वियर की ज़रूरत होगी, है ना। थोड़ा सा जो कोई प्रोफेशनल हो अगर देख रहे हो तो प्लीज़ इसका आंसर क्लियर करना। मेरे हिसाब से ये होता है कि उनको ही रिजर्वियर की ज़रूरत होती है जो डेंसिटी जिनकी कम होती है, है ना, तो उसके लिए उनको रहता है, तो एल्यूमिनियम ही होगा। फोर्टी सिक्स देखते हैं, कांसे के लिए इसे नहीं मिलाते हैं, क्या है, हाँ ब्रॉन्ज में क्या नहीं मिलाते, तो कैडमियम जानते हैं, ये सब मिलता है। कौन सा मेटल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट हाई है, सबसे ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट है, सबसे ज़्यादा किसका है भाई, तो एल्यूमिनियम का। एनिमल मैक्स, एनिमल वैक्स किसको कहते हैं भाई, जो है ना एनिमल वैक्स बोले तो इसमें भी एनिमल वैक्स ही लिखा है, किसको कहते हैं, तो जो बी वैक्स होती है उसको एनिमल वैक्स भी कहा जाता है। बी वैक्स का मेल्टिंग पॉइंट क्या है, तो बी वैक्स का मेल्टिंग पॉइंट साठ डिग्री सेल्सियस। पेट्रोलियम वैक्स, इसमें से पेट्रोलियम वैक्स कौन सी है, तो पैराफिन वैक्स को ही पेट्रोलियम वैक्स कहते हैं, ठीक है। तो ये फिफ्टी क्वेश्चंस हो गए, इसके बाद से हम कब करेंगे, नेक्स्ट कल वीडियो देंगे वो देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन जैसे भी लगे आई मैं मुझे ट्राई किया मैंने कि आपको ये इसके भी मिल जाए। थैंक्स टू जिसने भी मुझे ये पेपर भेजा है, बहुत अच्छा है पेपर, और आगे के अभी सौ क्वेश्चन तो और अच्छे हैं, ठीक है। तो अपन करते हैं, ओके, ऐसे ही पढ़ाई करते रहो, बाय बाय, जल्दी से एग्ज़ाम आएगी और आप सब क्लियर होगे, okay, bye bye, happy Diwali. अच्छे से एंजॉय भी करो, सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई में थोड़ा सा मतलब मैं तो कहूँगी कि अपने माइंड को सेट भी करते रहो, जो भी चीज़ आपको अच्छी लगती है दिवाली पे रंगोली बनाना ये करना, वो भी साथ में चलने दो भाई। बहुत समय से पढ़ रहे हो, इतना टेंशन भी नहीं लेने का, दो चार दिन अपने फेस्टिवल्स को अच्छे से एंजॉय करो, उससे फिर तो एग्ज़ाम देनी ही है एकदम लग के, ठीक है। तो bye bye, happy Diwali, wish you very all the best, thank you.